जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्समिद जैन YouTube चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे है तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप दिखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तों इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहाँ पर आपको Number मांगेगा Gmail Number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप Register करके आँगे बढ़ेंगे तो आज का जो आपका पहला प्रस्न है दोस्तों जो भी साती New है वो पिलीज सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को Like और Share अबस करना है और Telegram में आपको जरूर जुड़ना है दोस्तों आपको सर्च करना है MP Jail प्रहरी MP Jail प्रहरी Telegram में या फिर मेरा WhatsApp नमबर है 9098609291 ठीक है तो आप WhatsApp ग्रोफ से Telegram ग्रोफ में आपको जुनना है आज का आपका पहला प्रस्न जो आपको बताना है कि ब्रंदवल्लाल बर्मा हैं तो क्या हैं दोस्तों इतिहासे को पन्यासकार हैं मनोब इस्रेश्रात्मा को पन्यासकार हैं जाजसूसी उपन्यासकार हैं या फिर पौराने को पन्यासकार हैं इन चार में से बताना है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो ब्रंदवल्लाल भर्मा है इनका एक उपन्यास है दोस्तों म्रग नहीं नहीं आप से अगर कभी पूचा जाए कि म्रग नहीं नहीं उपन्यास किसका है तो आप बता देना ब्रंदवल्लाल भर्मा का है ठीक उसा जी विलकूल आपका हैपी वड़े है आपको बहुत-बहुत सुपकामना हैपी वड़े की है ना और ब्रिंदावलाल बर्मा एतिहासे को पन्यासकार माने जाती हैं दोस्तो मनोबिश्णेशनात्मा को पन्यासकार की अगर बात होती है अगर आप से कभी पूछा जाए कि निम्नमे से बताईए मनो बिश्रेशात्मा को पन्यासकार कौन है तो आप बता देना दोस्तो जैनेंद्र कुमार ठीक है जैनेंद्र कुमार माने जाते हैं दूसरा दोस्तो इला चंद्र जोसी माने जाते हैं ठीक है ये माने जाते हैं अग्गे जी माने जाते हैं अग्गे बनेंद्र कुमार, ईला चंद्र जोसी, अग्ये और डाक्टर देवराज ये मनुविश्टेशन आत्मक माने जाती हैं एतियासिक उपन्यासकार आपके ब्रेंदावन लाल बर्मा माने जाती हैं ठीके जासुसी उपन्यासकार दोस्तों गोपाल राम गहमरी माने जाती हैं तो आपकी 40 मिनिट की कक्छा होगी इसको आपको पूरा देखना है और मेबाती की जब बात होती है दोस्तों तुम्हें आप से बताता हूँ कि जो हमारी हिंदी का उद्वा हुआ वो अपवरंस रूप से हुआ अपवरंस के अबहट रूप से हुआ ठीक है और अपवरंस की पस्चमी हिंदी से निकली है कैसे निकली है पस्चमी हिंदी से निकली है और दोस्तों आपको पता होगा कि यह पस्चमी हिंदी निकली है सौर सेनी अपवरंस से इनको याद रखेंगे ठीक है यहाँ पर मेबाती बोली पूछी गई आप से तो यह मेबाती बोली जो है दो कोड आपको लिखना है पूर्वी हिंदी अगर आप नोट कर रहे हो तो नोट करते जाओ पूर्वी हिंदी के अंतरगत कौन-कौन सी बोलियां आती हैं तो आप नोट करो अब 36 गड़ी आ और अब 36 गड़ी कर दो नोट करो जल्दी से पूर्वी हिंदी की जो बोलियां आती ह कोड है आपकी ट्रेक है अब 36 गड़ी ठीक है तो आ से हो जाएगा अब दी बा से हो जाएगा बगेली और 36 गड़ी से 36 गड़ी ये तीन बोलियां जो है आती है काई के अंतरगत पूरी भी हिंदी के अंतरगत एक कोड हो गया आपका अब 36 गड़ी इसको नोट कर लिया आपन और जो बहारी हिंदी है दोस्तों, यह मागदी अपभरंशे से बेक्सित हुई है, मागदी अपभरंशे से इसका उदभाव माना जाता है, है ना, यह भी आपको याद रख लेना, मैं आपको बता दी रहा हूँ, मागदी, आप से पुछा जाएगा निम्यवयाँ से आती है तो आप मागदी का भी कोड लिख लो मागदी से जो निकली थी दोस्तो वो निकली थी आपका कि बिहारी का बंगला उड़ा असमिया में तो इसको याद रख लेंगे बिहारी से बिहारी हिंदी बंगला से बंगला है ना उड़ा से उड़िया और असमिया में तो असम आए थी जो मागदी अपवरंस से बिक्सित हुई और उन्हीं मैंसे बहारी हिंदी थी और बहारी हिंदी के अंतरगत आपकी जो आती हैं वो आती हैं दोस्तों कौन-कौन सी मगही, मैथली, भोजपुरी इनको याद रखेंगे ठीक है और यह जो राजस्तानी हिंदी है यह द इन से आपको लिखना है तु अंगला क्वेश्चेन है आपको पंड़ताई सब्द में प्रत्य हैं तो वो कौनसा है प्रस्ण क्रमां के तीन का उत्तर पुछेंगे यह ऑंसे यह प्रत्द का इका, आईका, ताईका या फिर इताईका इन चार में से चेन करना है उत्तर बताए सभी लोग आप लोग क्या करते हैं बातें बहुत करने करती हैं है ना जब उत्तर आप से पूछा जाता है तो आप उत्तर जरूर बताया करें ठीके और यहाँ पर पंडिताई पूछा गया तो पंडित आई में कौन सा प्रत्य हो जाता है, जब आप से प्रत्य पूचा जाता है, तो आपने तद्यत प्रत्य पड़े होंगे, है ना, पड़े हैं की नहीं पड़े हैं, किरदंत प्रत्य पड़े हैं, और इस्त्री प्रत्य पड़े होंगे, और यहाँ पर जो पंडित धन आई यानि बी नम्मर सही हो जाता है ठीक है और प्रत्य जो लगता है वो सब्द के अंते में लगता है सब्द के बाद में लगता है ठीक है यानि बी नम्मर आपका बिलकुश सही होगा अंदर है प्रश्ण किरमांग चार का उत्तर बताना है यथा इस्थान पद में कौन सा समास है अब समास बताना है दोस्तो प्रश्ण किरमंग चार में यथा इस्थान तो यथा यहाँ पर आया है दो अब्याई भाव समास की परिभासा बताता हूं कि जिसका प्रताम पद अब्याई हो वो कहलाता है दोस्तों अब्याई भाव समास तो यहां पर रेथाय आया और रेथाय अब्याई है तो आप अब्याई भाव समास लगा लिना और संक्या बाची दिगू होता है जैसे आप से पूछता दोस्तो नील कमल में कौनसा समास है तो आप बता देते कि नीला है जो कमल यानि कि दोस्तो पहला पद दूसरे पद की बिसेश्टा बता रहा है कि कमल कैसा है नीला है और मैं आप से पूछा काली मिर्च में कौनसा समास है तब भी आप बता देते करम धाराय समास ठी अब अंगला बताना है पक्षी सब्द का परयावाची कौनसा है दोस्तों पक्षी द्वेज पक्षी को क्या कहा जाता है वो चीज बतानी द्वेज खग अंडज या फिर उक्तिसबी चार बिकल्प है पांच का उत्तर बताना है जो सबसे पहले बताएगा उसी का नाम लिया जाएगा और किसी की जो भी समस्या हो जो भी आप कुछ पूछना चाहते हैं वो क्लास के लाश्ट में पांच मिनट आपको दिये जाते हैं पांच मिनट में आप अपने प्रस्ण पूछ सकते हैं कहीं भी कोई डाउट लगता है वो पूछ सकते हैं ठीक है और पक्षी सब् आपका बिलकु सही है ठीके याद रखना पांच का उत्तर उक्तिसभी यानि चार नम्मर आपका बिलकु सही हो जाता है उक्तिसभी बाला अंगला है स्वारत सुकृतना स्रम बर्था देखी बहंग बेचार बाज पराए पानी परी तू पच्छिन न मारे तो यहाँ पर छे क उत्तर बताना है यहाँ पर कौन सा अलंकार है दोस्तो स्वारत सुकृतना स्रम बर्था देखी बहंग बेचारी यहाँ पर आपको अलंकार अलंकार का वीडियो आपने नहीं देखा होगा हमें पता है क्योंकि आप लोग देखते कहां है आप लोग तो सिर्फ मस्ती करने आ और यहां पर अन्यूकती अलंकार हो जाएगा। बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न किरमांग साथ का उत्तर बताना है दोस्तों जितने भी साथ ही बात कर रहे हैं पुलिस एक्जाम की या चोहांसर की तो हम लोगों का एक पूरा ग्रोप है जितने भी यूटूबर है हम लोग सभी का ग्रोप है सभी की बात होती ह चर्चा होती है पुलिस एक्जाम के लिए जो आंदुलन चल रहा है उसमें मैं सभी के साथ हूँ है ना तो अब आंगे अपन पड़ाई करते हैं ठीके तो आपका ससी का बिलोम आपको बताना है साथ का उत्तर बताना है और ससी का बिलोम आपका तरनी है ना यानि कि जो आपका ये नमबर है वो सही हो जाएगा दोस्तो तरणी मतलब होता है सूर तरणी मतलब क्या होता है सूर और ससी मतलब होता है चंद्रमा तो ससी का बिलोम होता है तरणी है ना इसको याद रख लेंगे तरणी दो प्रकार से लिखा जाता है दोस्तो इस प्रकार से एता रा और इसमें बड़ी की मात्रा अगर लगी ह तो तरणी और तरणी में अंतर होता है इसको आप लोग समझ लेना तरणी और तरणी है ना तो यहां बर जो तरणी है यह सूर और यह ससी तो ससी का हो जाता है क्या सूर इसको याद रखेंगे ठीक है गोपिया यहीं स्रीकष्ण से मिला करती थी बाग कहें इस्थान बोदक स सूचक सरचना दिसा बोदक सरचना या फिर बिधी सूचक सरचना तो गोपियां यहीं स्री कशन से मिला करती थी यह बाग कैसा माना जाता है यहां मिला करती थी यहां बाग को थोड़ा सा जोड़ दे के पढ़ना है कि गोपियां स्री कशन से मिला करती थी यहीं यहीं मतलब क इस्थान की बात हो रही है तो आपका जो ए नम्मर है वो आपका सही हो जाएगा गोपियां ही स्रीक्रश्न से मिला करती थी इस्थान बोदाक हो जाएगा निस कपट में कौन सी संदी है दोस्तों निस कपट गोण स्वर संदी यान स्वर संदी बेंजन या फिर बिसर्ग संद यानि कि प्रश्णिक्रमांक 9 का उत्तर लिखना है आपको हाँ इससे MPSI में भी ऐसा ही पैटर्न पूछा जाता है और निस्का हो जाएगा दोस्तों आपका नेह धन कपट नेह धन कपट बराबर क्या होगा निस्कपट और यहाँ पर आपका बिसर्ग आ गया है ना तो बिसर्ग आ गया तो आपका बिसर्ग संदी हो जाएगी चार नमबर ठीके चार नमबर आपका सही हो जाएगा ठीके अंगला आपको बताना है रतलाम जिले में बोली जाने बाली प्रमुक बोली है तो कौनसी है रतलाम के बारे में बताना ये चार बिकल्प है और दोस्तों मैंने रतलाम के बारे में कई बार बताया है कि जो रतलाम है यहाँ पर दोस्तों सेलाना अब्यारन है मैं जब जी के पड़ाता हूँ आपको रात में तो रतलाम में बताता हूँ कि सेलाना अब्यारन है अंगूर रतलाम काई में आता है मालवा में आता है ठीक है तो यहाँ पर कौन सी बोली बोली जाएगी मालवी अब आप लोग यही तो नहीं समझते पहले जिलों को अपन ने देख लिया कि कौन सा बुंदेल खंड चेतर में आता है कौन सा मालवा चेतर में आता है कौन सा रीबा पन्न यहां पर दोस्तो मालवी मालवा में आते हैं इसलिए यहां मालवी में और मालवी आपको पता है यह मालवी राजस्थानी हिंदी की बोली मानी जाती है मालवी मालवी मारबाडी मेबाती यह राजस्थानी की हैं दोस्तो ठीक है और यहां पर नदी सब्द का अर्थ नहीं है ये बताना है तटनी, स्रोत बाहनी, निर्जर या फिर सरत, नदी के हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों, एक जाम कोई भी हो, नदी के परयावाची पूछे जाते हैं, कमल के परयावाची पूछे जाते हैं, जल के परयावाची पूछे जाते हैं, हैना ब्रह्मा के परयावा निर्जर मतलब ये नहीं हो जाएगा निर्जर नहीं कहते सरिता सरित ये कहा जाता है तो आपका जो तीन नमबर है वो बिलको सही हो जाएगा निर्जर ठीक है सी नमबर आपका सही हो जाता है फिर अंगला क्वेस्चन आपसे पूचा जाता है नैबूला का हिंदी पारिभास एक सब्द क्या होता है आदर साथ मक्ता होता है निहारी का होता है आमिस्त्रित होता है या फिर तर सम्मंदी दोस्तों आपने पढ़े होंगे काई में साइंस में पढ़े होंगे क्या पढ़े होंगे मंदाकनी आकास गंगा नेबूला नेहारी का ये सबी आपने पढ़े ठीक है? सभी लोग वीडियों को लाइक ज़रू करेंगे और अंगला सब्धे है आपका परस्ण है रेण सब्दे कैसा है दोस्तों रेण? ठीके फिर तदभाओ की बात आती है तो तदभाओ सब्द वो है जो आये तो संस्कृत से हैं लेकिन हिंदी में आके उनका रूप क्या हो गया परिबर्थित हो गया तो वो तदभाओ हो गया फिर दोस्तों आता है देसज यानि कि अपनी देसी भासा में जो उत्पन हुए है वो देशच कहलाते हैं और संकर सब्द यानि कि दोस्तों दो भासाओं का जो मिस्रित होता है वो होता है संकर सब्द है ना तो यहाँ पर जो रिन सब्द है रिन यह आपका तत्सम है तत्सम यानि कि टू नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा बी नम्मर आपका बिलको सही है और अब आपको बताना है, अब तब करना मुहाबरे कास क्या है, अब तब, यानि कि आजकल करना, टाल मटोल करना, बहाना करना, या फिर उक्तसभी क्या हो जाएगा, अपन बोलते ना, कि यार वो तो अब तब कर रहा है, मैंने उसको 5000 रुपे दे दिये थे, और वो अब ठीक है, D नमबर आपका सही है दोस्तो, अंगला है मद्ध्प्रदेश से प्रकासेत साहित एक पत्री का कौन सी थी, आपको पता है दोस्तों, कि जब मद्ध्प्रदेश की बात होती है, तो मद्ध्प्रदेश का प्रθम समाचार पत्र माना जाता है कौन सा, गौालियर एक नमबर आपका सही हो जाएगा एक नमबर आपका सही हो जाएगा तीक है एक नमबर इसको आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है ज्यान मंडल ब्रहत हिंदी कोस में लगभग दोस्तो एक लाग पचास हजार सब्द हैं यह आपको बताना है किस प्रकार का बाख है ज्यान मंडल ब्रहत हिंदी कोस में एक लाग पचास हजार सब्द हैं यह आग्या सूचक बाख होगा एक्षा सूचक हो जाएगा बिधान बाचक हो जाएगा या संकेत आर्थक हो जाएगा तो दोस्तों इसमें कोई संकेत नहीं दिया गया तो ये कट गया है आपका इसमें कोई आग्या नहीं दी गया तो ये भी कट गई है ना अब एक्षा बाचक और बिधान बाचक दो चीजें आपको होती है और दो चीजी में आपका यहाँ पर एक्षा से आप नहीं कर रहे है आप बोलते हो कि आपकी यात्रा मंगल मैं हो आप एक्षा से बोलते हो ठीक है लेकिन यहाँ पर तो एक बात कही गई है जो विधित है ना वो कही गई है कि ग्यान मंडल बरहत कोस में 1,5,000 सब्द है तो यह आपका बिधान बाचकबाख हो जाएगा यानि तीन नमबर आपका बिलकुस सही हो जाएगा C नमबर आपका सही हो जाएगा ठीक है हिंदी में आप जितनी जादा प्रेक्टिस करोगे उतनी जादा पकड़ हिंदी में आप बनती जाएगी बिलोम सब्द योग में नहीं है तो कौन सा नहीं है मुक्ती का बिमुक्ती पूर्बान का अप्रान सरल का जटल नीरो का ध्वनी अब बिलोम सब्द योग में बताना है दोस्तों तो कौन सा नहीं है कौन सा नहीं माना जाता तो आपने बिलोम सब्द पड़े हैं दोस्तों पहली कक्छा से ही बिलोम चालू हो गया था आपका और आपका यहां पर सही होगा मुक्ती का बिमुक्ती मुक्ती का बिमुक्ती यह दोस्तों आपका बिलोम सब् होता यानि कि आपका जो एक नंबर है अंस जी एक नंबर आपका बिलकुस सही है पूर्बान का अपरबान ये है सरल का जटल है नीरव का ध्वनी भी है ये तीनों तो सही है फिर आपने देखा कि बेमुक्ति का बेमुक्ति ये बिलॉम नहीं है एक दूसरे के यानि आपका उ लोगे उतनी जादा आपको किलियर होंगे सब्द उतनी जादा चीजें आपको किलियर होंगी तो आप लोग प्रेक्टिस जरूर किया करें सुद्ध बाक बताना है अब कोयल का कंट सबसे मधुरतम है मौहन और रीता दौनों तैर रहे हैं उसके अंदर कई दोस हैं आकास बह यहाँ पर आगया क्या सबसे है ना और यहाँ पर आगया दोस्तो ठीके और यह मौहन और रीता दोनों तैर रहे हैं यह दू नमबर जो है वो आपका सई हो जाता है टू नमबर आपका सई हो जाता है बी नमबर जिनने बताया है बी आपका सई हो जाता है ठीके तो एचीज आपको याद रखनी है कि यहाँ पर मधुर्तम की अगर बात हो मधुर्तम तो मधुर्तम दोस्तों सबसे मधुर ही होता है मधुर और मधुर्तम यानि कि मधुर्तम होता है स्रेष्ट अपन बोलते ना मधुर और मधुर का जब स्रेष्ट हो जाता है तो यहां पर सबसे लगाने की कोई ज़ूरत थी नहीं है ना तो यह भी आपका बाक गलत हो जाता है और टू नमबर आपका सही हो जाता है ठीक है टू नमबर इस सबसे मधुरतम नहीं आता बेटा एक नमबर नहीं आता क्योंकि मधुरतम होता ही सबसे स्रेष्ट ह है ना मधोर का स्रेश्ट जो बनता है वो मधोरतम बनता है ठीक है और आपको बताना है सुद्ध सब्द कौन सा है वो परियोक्त अलहाद उन्नती या पर क्रत्त कौन सा है प्रश्निक्रमांग 19 का उतर सबसे पहले कौन बताता है उसका देख लेते हैं कौन बता रहा है सबसे पहले 19 का सुद्ध सब्द कौन सा है और सुद्ध सब्द किसी ने अभी तक नहीं बताया और आपका जो ना तो आलहाद है ना उन्नती है है ना संद्या जी साहू बिलकु सही है आपका प्रेम सिंग जी उपरियोक्त आपका एक नमबर बिलकु सही हो ज जाएगा ठीक है सबसे पहले बताने वाले दो ऐसे अपने स्टुडेंट होंगे जिनका में नाम लूँगा ठीक है समोच्चरित भिनारतक सब्द योग में नहीं है तो कौन सा नहीं है समोच्चरित और भिनारतक इस सब्द योग में नहीं है तो कौन सा सुत सूत सुवन सुम सुमन ये भी समुझ चारित हैं, सुर शूर ये भी समुझ चारित हैं, सदा और सर्वदा ये आपका समुझ चारित नहीं होगा, यानि की चार नमबर आपका बीस का जो उत्तर बताया है वो कौन बताता है सबसे पहले बीस का चैन करें सबी लोग और उत्तर बतायें और दोस्तो आपका जो चार नमबर है वो तो आपका सही हो जाएगा गीताइन付 जली है भी आपके आइसर बिल्कु सही है पिर आपको बताना है नी उपसर्ग से बना सब्द कौन सा है यानि कि पॉस्निकरमांक एक नी काय, नी लाब, नी सकाम या फिर निकाय चार बिकल्ब में से चैन करना है हमें है ना और उत्तर आपका क्या हो जाएगा तो नी उफसर्ग पूँचा गया है पिंकी मीना जी और उफसर्ग आपको पता है कि सब्द के प्रारंब में लगते हैं है ना उफसर्ग और सब्द के अंते में लगते हैं प्रत्य ठीक है ये तो आपको पता है तो आपको दोस्तों यहां पर हो जाएगा क्या कि A B कट जाएगा A B कट जाएगा A B कट जाएगा और आपका उत्तर होगा बिकल्प नमर 4 ठीक है चार नमबर जितेंदर यादाओ जी आसीज जी चार नमबर बिलको सही हो जाएगा फिर आपको बताना है अंगूर खटे होना मुहाबरे का आर्थ क्या है प्रश्ण किरमांक टू में अंगूर खटे होना मुहाबरे का आर्थ हमें बताना है और सुरप सक्सेना जी प्रश्ण पर पड़े रहना या प्रद्याने से साब मना कर देना तो इस मैंसे हमने можем चैन किया है और अमरिता गोतम तू का जो आंसर आपका हो जाएगा वह हो जाएगा कोई बस तू ना मिलने पर उसका दोस निकालना ये आपका अंगूर खटे होना है ना बी नमबर आपका बिलकुछ सही हो जाता है ठीक है इसको याद रखेंगे प्रतीक्षा जी नेक्स्ट बताना है यथावत का सुद्ध रूप निमने मैंसे कौन सा है यथावत हमने देखा था कि दोस्तो यथा संभाव या फिर यथा सकती अगर आता है तो अ रश्निक्रमांक आपका तीसरा है और यथावत जो लिखा जाता है दोस्तो वो कैसा लिखा जाता है यह याथावत लिखा यानि कि गलत हो गया यह यथावत लिखा यह भी गलत हो गया यह भी गलत हो गया और उत्तर आपका जो हो जाएगा आरके बर्माजी क्या हो जाएग भी था संदीब जी क्या बताया था कि 5 बाटों का 5 बटों का समूव यानि कि 5 ब्रक्छों का समूव ठीक है इसको याद रख लेंगे हैना आर सरी जल्दी से बताना है चार का उत्तर क्या होता है और सभी लोग अगर पढ़ने में ध्यान देंगे तो बड़ा मजा आएगा दोस्तो नाम तुमें आपको सबसे लास्ट में सभी के नाम लूँगा आप चिंताना करें और पंच बटी में जो समास है वो आपका हो जाएगा दोस्तो दिगू समास दि धउधानन में कुश द समास है तो दस दन यानिकि 10 है मुख जिसके तो आपके सही हो जाता बहु भूती समास बहाँ पर भी 10 आ rightly दा संक्याबाची लेकिन बहु भी समास होता लेकिन दोस्तों यहां आपका दिगू है बहु प्रीज समास हो जाता आपका दसानन में ठीके माता पिता में आपका द्वंद समास होता और नील कमल में आपका कर्मधाराय समास हो जाता मतलब पहला पद दूसरे पद की अगर बिसेश्ता बताए तो बहां पर आपका क्या हो जाता है कर्मधाराय समा आपका बिल्कु सही हो जाता है और आकरण भी अकारण भी नहीं है तो आ उफसर्ग आपका क्या हो जाता है आ अलग है भरण अलग है है ना तो तीन नमबर सी नमबर आपका बिल्कु सही हो जाता है सी नमबर राजेस जी ठीक है आपरण आपका बिल्कु सही है कमान का कौन सा सही बिलोम है दोस्तों कमान आप लोग बोलते कि मैं कमान समाल रहा हूँ मैं कमान समाल रहा हूँ सर तो आप लोग कमान समालो और मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को SPG कमान का जो बिलोम होता है वो होता है तीर और तीर कमान आप बोल देते हो है ना जैसे हम पढ़ते हैं संदी का बिलोम होता है बिच्छेद संदी का बिलोम बिच्छेद बैसे ही तीर का कमान तीर का बिलोम कमान का बिलोम क्या होता है तीर कमान का तीर इस परकार से कमान का त और संदी का भिलो बिच्चिद, तो इनको पड़ते जाएं, तीन नमबर आपका बिल्कोष सहिं हो जाएगा, तिर्फला बताना है, तिर्फला में कौन सा समास है दोस्तों, तिर्फला कर्म धाराय हो जाएगा, ढंद, बहु बर्ही, या फ 중요 algún सामास हो जाएगा, तो तिर्फल तिर्फला दिया है और तिर्फला में आप क्या बता देते हो दिगू समास तीन फलों का समू है ना जैसे हम बोलें तिर्मास तिर्मासिक है ना तीन मासों का समू है ठीक है और दिगू यहाँ पर आपका हो जाएगा चार नमर ममता जी चार नमर दिगू समास बिल्कु सही और इन्त वनों ने दोस्तु सबसे पहले आठ रसों की चर्चा की है, अपने दोस्तों घ्रंत में, ठीक है, नाट सास्त्र, इनका गरंत है, स्वनु मीनाजी, किसका भरतमुणी का और इस furnace आठ रसों की चर्चा की है, और यहां पर भक्ती रस का इस्थाई भाव आपसे इस्तर विस्यक रती है समर्पन है या फिर आस्ता है और दोस्तों आपको पता है कि भरत मुनी ने सांत रस नहीं माना और आंगे चल के सांत रस भी रस की स्रेणी में आया और रसों की कुल संक्या नो हो गई और फिर भक्ती रस और स्रंगार रस आ गया और यहां पर इस्तर व विश्यक जो प्रेम होता है भक्ती होती है वो भक्ती रस के अंतरगत आता है दोस्तो आपको पता है कि मीरा वाई ने जो भक्ती की थी वो भक्ती रस के अंतरगत आती है इन्होंने दोस्तो स्रीकर्ष्ण को ही अपना सब कुछ माना और स्रीकर्ष्ण से ही प्रेम किया वो जो प्रेम था वो जो रती के भाव थे वो दोस्तो भक्ती मानी जाती है भक्ती का क्या माना जाता है इस्ताई भाव माना जाता है यानि कि इस्त्वर विस्वयक रती ठीक है संकल्प के लिए सही संदी बिच्छित क्या होगा दोस्तो आपको मैंने कई बार बताया है ट्रिक भी ब पूँच लिया गया तो आप विच्छित क्या बताओगे समधन कल्प है ना समधन कल्प यानि कि आपका जो एक नम्मर है समधन कल्प बिलको सही हो जाता अब सी इनी लगाना इस भी काट दो ए भी काट दो ए भी काट दो समधन कल्प आपके ये नम्मर बिलको सही होगा और आ से आप क्या लगाओगे बेंजन संदी लगाओगे और किम का क्या हो जाएगा किम यहां है किम कर तो आपका किन नहीं होगा ना किम होगा है ना और दोस्तों ना आपका किम धन कन होगा तो कौन सा उत्तर हो जाएगा प्रश्ण किरमांक 10 में उसा जी जेतेंद्र जी तरिक याद रख लेना कि इस प्रकार से अगर पहले ही सब्द में बिंदी आ जाए तो आप बेंजन संदी आखे बंद करके लगा देना इस प्रकार से इस संकल्प में पहले सब्द में बिंदी आ गई तो बेंजन संदी आखे बंद करके लगा देना ठीके फिर लचन का सुद पुद्रूप हमें चैन करके बताना है तब यहां पर पायल राई जी प्रश्ण किरमा के 11 का जो राई टांसर हो जाता है वो क्या हो जाता है रोज अपका 3 बच के 20 मिनिट पर हिंदी दोस्तों हम पढ़ेंगे हिंदी का अभ्यास करेंगे आप जितना जादा अभ्यास करोगे उतनी जादा आपकी दोस्तों क्या होजएगी हिंदी में capacity बढ़ेगी हिंदी का ग्यान बढ़ेगा ठीक है और लच्छन का होता है क्या हम बोलते हैं कि एक भी लच्छन अच्छे नहीं हैं है ना बोले लच्छन सोधारो लच्छन अच्छे लच्छन लाओ इस प्रकार से बोलते ना तो ये लच्छन जो है एक नमबर का बिलकुश सही हो जाएगा ठीक है एक नमबर एक नमबर सही हो जाएगा फिर आप से पूचा जाएगा कि जो बाद में अधिकारी बने के लिए एक सब्द क्या होगा एक सब्द बताना है दोस्तों जो हम पहली दूसरी से ते हुई आ रहे हैं संजै जी आसीस जी जो बाद में अधिकारी बने इसके लिए एक सब्द क्या हो जाएगा उत्रादीकारी उत्रदीकारी या फिर उत्तारा अधिकारी तो देखो उत्तारा तो होता नहीं यह भी आपका कट गया अब इसमें आपको कन्फ्यूज होगा और उत्रा भी नहीं होता है ना उत्रधीकारी नहीं होता तो आपका क्या हो जाएगा दोस्तो उत्राधीकारी अब देखो इसमें क्या है यहाँ पर लिखा है उत्राधीकरी करी लिखा है सब्द को जो गोर से पढ़ना है यहाँ पर करी लिखा है और यहाँ पर कारी लिखा है तो उत्राधी कारी यानि कि जो C नंबर है देखो कुछ लोगों ने एक बता दिया एक नंबर आप तोड़ा सा सब्द को देखो दोस्तों यहाँ पर आगया कारी और यहाँ पर आया कारी और हमें बताना है उत्राधी कारी है ना तो तीन नंबर जिनने बताया उनके लिए बहुत बहुत सुपकामना है, बिल्कुछ अहीं बताया है, आरके बर्मा, हैना यूगल जी, तीन नम्बर है इसका, और तेरा का उत्तर आपको बताना है, राहुल उईके, तेरा का बताएंगे, जिसने रिन उतार दिया हो, उसके लिए क्या कहा जाता है, रिनी, उरिनी, उरिन, या पिर अनरिन दोस्तों आपको पता है जिसने रिन लिया है उसे रिनी कहा जाता है तो पहला तो आपका बैसा ही कर जाता है ठीक है अब जिसने उतार दिया हो उसे उरिनी कहते हैं या उरिन कहते हैं अनरिन भी आपका कर जाता है अब दो मैंसे आपको दो बिकल्प हैं दो मैंसे आपको चुल लेना है प्रश्ण किरमांग 13 का और 13 का लच्छमी जी जो आपका बिलकुछ सही आता है वो होता है उरिन होता है दोस्तों जिसने रिन उतार दिया हो उसके लिए कहेंगे उरिन यानि कि तीन नंबर सी नंबर आपका बिलकुछ सही है रागुवेंदर जी बहुत बढ़िया फिर काम देओ के लिए सही परियावाची बाले सब्दों की पंक्ती बतानी है काम देओ के लिए दोस्तों यह से कोस्चन कई पूछे जाती है ब्यापम में इसलिए ऐसे कोस्चन के लिए आप तयार रहना है क्योंकि यहां गलती आपकी सबसे जादा होती है दोस दोस्तो यहाँ पर अनंग अनंग आया है तो अनंग तो आ गया मतलब अनंग तो हो गई ठीक है मनोज मनोज सब में आ गया है तो मनोज भी है अब एक फसी है मरदन होगा कि मदन होगा एक आपकी फस गई तो आपका होगा दोस्तो क्या मदन तो आपका जो उत्तर हो जाता है कि अनंग, मदन और मनोज यानि कि आपका सही उत्तर क्या हो जाता है तीन सी नंबर आपका सही हो जाता दोस्तो आप यहाँ पर सर्च करें कि अनंग अनंग सब में आ गया तो अनंग आपका हो गया है ना अब मरदन ये आ रहा था तो आपका तीन नंबर मनोज मनोज भी आ रहा था तो मनोज भी आपका हो जाता सी नमबर आपका बिल्कुँ सही है रादिका बर्मा जी नेक्स्ट आपको बताना है इसमें कौन सा रस हो जाएगा रस को पढ़ना है दोस्तो रस बहुत ही दोस्तो कई बार पूछे जाते हैं एक दो प्रस्ण आपके हर परीक्षा में पूछे जाते हैं और यहां पर आपका स्रंगार रस हो जाता है भौहन तरासती मुख नटती हैना आखन इसनों लपटाती और यहां ची छुड़ावत इचिकर आँगे आवती जाते स्रंगार रस के दो भेद होते हैं दोस्तो क्या होता है स्रंगार रस के दो भेद होते हैं एक सयोंक स्रंगार और एक ब्योग स्रंगार आपको पता है कि जब सीता जी का हरन हुआ सीता जी का जब हरन हुआ तो राम जी ने कहा था कि हे खग म्रग हे मदुकर स्रैनी तुम देखी सीता म्रग नैनी यानि कि राम जी क्या पूछ रहते खग और म्रगों से पूछ रहते कि सीता जी कहा है आप बताईए आपने देखी हैं क्या यानि कि ये बियोग की दसाती, इसकी राम की, तो ये बियोग स्रंगार हो जाता, लेकिन आपसे एक और उधारन दिया जाता कि राम को रूप नहारत जानने की कंगन के नग की पर चाहीं यातें सब सुद्ध भूल गईं कर टेक रहीं पल टारत नहीं, मतलब राम को रूप द ये सही, परयवाची वाले सब्दों का पंग्ती को चुनना है, घर जिसमें आप रहते हो, घर वो बतानी है सदन, निकतन, गेह तो आपको एक चीज तो पता है दोस्तों, कि घर को निकेतन कहा जाता है एक सब्द है, गेह भी कहा जाता है तो आपकी दो चीजें किरियर हो जाती है कि निकेतन कहा जाता है गेह कहा जाता है और सदन कहा जाता है तो यहाँ पर आपका सही उत्तर क्या होगा तो जो आपका two number है सदन कहा जाता है घर को निकेतन कहा जाता है घर को गेह भी कहा जाता है घर को यानि कि घर के परियाबाची सदन भी हो जाएगा निकेतन भी हो जाएगा और गेह भी हो जाएगे ठीके यानि जो टू नमबर है आपका बी नमबर वो भी नमबर दोच्टो मैं आपसे बोला हूँ कि आप practice करें जितनी जादा practice करेंगी हिंदी में उतना जादा आपकी हिंदी में पकड़ाएगी अंत प्रत्य से बना सब्द कौन सा है अंत प्रत्य और प्रत्य आपको याद रख लेना है हमेशा कई बार होता है क्या है कि प्रत् प्रत्ता बनाओ की प्रत्य दोस्तों बाद में लगता है संजय जी और उपसर्ग लगता है सब्द के पहले और यहां पर अंत प्रत्य से बना सब्द बताना है तो दोस्तों अंत से क्या हो जाएगा अंत नहीं होगा है ना अंत रंग नहीं होगा अंते में नहीं होगा इसमें कोई अंत प्रत्य नहीं आ रहा रटन्त में कर दो तो रट, धन अंत बराबर हो जाता है रटन्त तो दोस्तो रट एक सब्ध है अंत भी आपका प्रत्य हो जाएगा यानि कि D नम्मर आपका बिल्कु सही हो जागा रटंत है है ना आप रटंत लेते हो तो अंत में उच्चान होता अंत है है ना तो इस पे रटंत आपका सही होगा करण का कौन सा सही बिलोम सब्द है करण का सभी लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों रोज 3 बच के 20 मिनिट पर अपनी हिं होता है तो जरूर पढ़ें और करण का जो सही बिलोम सब्द है निस्थूर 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 या फिर निस्थूर करण का बताना है और बिलोम बताना है हम क्या करते हैं किसी के पिरती करणा करणा दरसाते हैं है ना और कोई-कोई व्यक्ति का करता बड़ा निस्ठुर इस प्रकार से लिखा जाता है यानि टू नंबर बी नंबर बिलको सही बताया बिकलेस जी है ना और यतिंद्र कुमार सिंग जी ठीक है अब आपको बताना है इस करोणा कले तहरदय में क्यों बिफल रागनी बच्चती इसमें कौन सा लंकार है इस करोणा कले तह आया है करोण यहाँ पर आया कलेत है ना हिरदय में क्यों बिफल रागनी बच्चती अब आपको दोस्तों यहाँ पर चैन करना है कि आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा और 19 का आपका सही होगा अनुप्रास मैंने आपको अनुप्रास कई बार पढ़ाया है दोस्तों कि तो हमने लगा दिया अनुप्रा सालंकार ठीक है जो सभी से बना होगा सभी ने बिल्को सही बताया है फिर आपका । दोस्तों लस्ट कॉस्चिन है आज का कि देखी दुपहरी घामि की छाहों चाहती छाह हैं मैं कौनसा अलंकार है दे की दोपहरी घाम की छाहो चाहती छाह हैं इसमें बताना है कौनसी सिलेस अलंकार, यमक अलंकार, अनुपरास अलंकार या फिर उपमा अलंकार मैंने दोस्तों आपको अलंकार का वीडियो दिया है है ना वीडियो दिया है आपने साइद अलंकार नहीं देखा होगा लेकिन जरूर देखें अजय यादाव राहो लुईके जी इसमें आपका हो जाएगा कौनसा अनुपरास फिर हो जाएगा कैसे आपने पड़ा है कि दा फिर आया और फिर दा आया दा दा की फिर आबरती हो और आपने बता दिया कि सर इसमें अनुपरास अलंकार है भोजनालाय में कौनसी संदी है दोस्तों आप संदी रोज पढ़ते हैं लेकिन आपको संदी आज बतानी है यहाँ पर टेस्ट आपको देनी है जो भी महत्पूर है सबसे पहले कौन उत्तर बताता है आज हम चैन कर आने वाले हैं कितने साती हैं जो सही उत्तर भी बता पाते हैं और भोजनालाय में संदी बतानी है और चार संदी आपके सामने दे दी जाती है कि सर पहली संदी है गौनस्वर संदी दूसरी बेंजन संदी तीसरी बिसर के संदी और चोती है दीर के संदी और यहाँ पर मैंन भोजन धन आले बराबर होता है दोस्तो भोजन आले ठीके भोजन ये आपको याद रख लीना है ठीके भोजन धन आले ठीके भोजन धन आले ठीके भोजन धन आले तो दोस्तो ये आ बड़ा आ और आ मिलकर दोस्तो आपका क्या बर रहा है आ बन रहा है ठीके इसको याद रख होता है और यहां पर दीर्गिस्वर संधी आपकी बिल्कुछ सही हो जाती है फिर आप से पूचा जाता है पौरालेक सब्द में कौई सा प्रत्य है पौरालेक बतानी है याणि कि प्रशनिक्रमांक दो का उत्तर चेहन करना है और दोस्तों मैंने आपको कई बार प्रत्य पढ़ाया है कि जो प्रत्य होता है वो सब्द के बाद में लगता है उपसर्ग जो होता है वो सब्द के पहले लगता है और आपने कई बार पढ़ा है पहली से पढ़ते आ रहे हैं कि सरो प्रत्य और कोई प्रत्य का भी नहीं होगा आड़क भी नहीं होगा तो आपको बताना है कि पुरान में अगर पुरान में आप दोस्तो पिलस एक प्रत्य कर दो तो आपका बन जाता है पुरान एक और आपका प्रत्य हो जाता है एक नंबर ठीक है एक नंबर आपका बिलकुँ सही हो ठीक है स्वानु जी अंगला कोश्चन आपका बताना है कि मानस सलल सुधा प्रतिपाली जी आई की लवड पयोधी मराली इस पंक्ती में कौन सा लंकार है मानस सलल सुधा प्रतिपाली जी आई की लवड पयोधी मराली यह प्रश्निक्रमांक तीन अन्योक्ति लंकार हो जाए तीन का आपका बिलकुस सही आंसर हो जाएगा बक्रोक्ती अलंकार यानि कि तीन नमबर प्रतिपाली जी अलिकी लवड पयोधी मराली ठीक है तीन नमबर आपका बिलकुस सही आंसर हो जाएगा इसमें आपको याद रख लेना है दोस्तु मैंने आपको बक्रोक्ती बताया थ कि जहाँ पर जान बूझ कर क्या लगाया जाए उल्टा अर्थ लगाया जाए बहाँ पर आपका बक्रोक्ती अलंकार हो जाता है और यहाँ पर आपका बक्रोक्ती अलंकार ही हो जाएगा यानि कि जिन्हों ने तीन नमबर बताया है सी नमबर बताया है कि संजी उनका अंसर बिल्कुस सही हो जाएगा अनिल लांगर जी बिल्कुस सही है फिर आपको बताना है कि बिग्रह का बिलोम सब्द कुन सा है बिग्रह का बिलोम बताना है आप लोग पढ़ते हो कि सर समास बिग्रह है ना अनुग्रह ग्रह संधी ये चार बिकल्प हैं आप तो बोलोगे सर मैं तो बिलोम तो बच्पन से पढ़ते आ रहा हैं क्या बात कर रहा है आप बिलोम नहीं बनेगा क्या हम से तो बता दो जरा उत्तर प्रशने किरमांग 4 का बिलोम क्या हो जाएगा और जो बिलोम कौन सबसे पहले बताता है प्रशन समास में क्या संदी का जो होता है वो बिच्छेद होता है ना संदी का बिप्रीत हो जाता है बिच्छेद और समास का बिप्रीत होता है बिग्रह है ठीके तो यह भी आपको याद रख लेना है अगर पूचा जाए कि संदी का बिलोम क्या है तो आप बता देना बिच्छेद औ और समास का बिग्रह का अगर पूछा याए तो समास हो जाएगा, ठीके, इसको भी आपको याद रख लीना है, तो यहाँ पर आपका तीन नमबर जो है, वो बिलकुस सही हो जाएगा, C नमबर आपका सही होगा, ठीके, इसको भी आपको याद रख लीना है, ठीके, अंगला क जाएगा ठीक है यह भी आपको याद रखना है है ना और दोईस्चित का सब्त नहीं है तो क्या नएं दात들, चंद्रमा कपूर या फिर पक्छी यह बतानी है और यहां पर आपका सही है कि जो द्वेज द्वेज मतलब दात को बोलते हैं चंद्रमा को बोलते हैं कपूर को बोलते हैं या फिर पक्छी को बोलते हैं तो द्वेज किसे कहा जाता है द्वेज और द्वेज बताना है संदी बिग्रह नहीं होता संदी बिच्छेद होता है पिंकी मीना जी और कपूर आपका सही होगा कपूर द्विज सब्द का अर्थ होता नहीं है तो वो नहीं है कपूर यानि तीन नंबर है कपूर सही होगा दात आपका सही है द्विज का चंद्रमा भी आपका सही है पक्छी भी पक्ची को भी द्विज बोला जाता है ठीक है तो ये जो तीन नमबर है तीन नमबर अमन जी तीन नमबर आपका बिलको सही हो जागा कपूर ये द्विज का आर्थ नहीं होता फिर आपको बताना है घी की खिचली होना मोहावरे का आज से क्या है मोहावरे भी आपने पड़े है है ना क्या पड़ते हैं मौहावरी सबी लोगों .. ने पढ़ी है लोक।क्ती भी सबी लोगों ने पण़ी है और घीए खिचली होना यहां आपसे पूछ लिया गया तो आपका हुत्तर होगा प्रिगाड प्रेम होना आपको पता है कि घी का और खिचडी बहुत ही संबंद होता है दोस्तों बहुत ही प्यारा संबंद होता है इनका इस मोहाबरिकार्थ होता है घी खिचडी होने का प्रिगार प्रेम होना है ना प्रेम कैसा होना बहुत ही कैसा होना प्रिगार गहरा प्रेम है ना वो कहलाता है गीखिचडी होना, यानि जो B-number है 2-number है, वो आपका बिलकुल सही हो जाएगा, ठीके B-number, मौहाबरिकास प्रेगार प्रेम होना, या बिलकुल सही है, फिर आपको बताना है कि दोस्तो, violation का हिंदी आर्थ बताना है क्या हो जाएगा बैगनी रंग बताएगा अहिंसा पृति हिंसा या फिर अती किरमन यानि कि प्रश्ण किरमांग साथ का आंसर का चेन करना है साथ का क्या होगा साथ का उत्तर बताना है साथ का चैन करना है साथ का क्या हो जाएगा दोस्तों आपको और प्रशने किरमांग साथ में आपका बिल्कुस सही आंसर होगा अती किरमन क्या हो जाएगा अती किरमन हो जाएगा ठीके ये अतिकिर्मान वाला आपका बिल्को सही हो जाएगा प्रस्ण किर्मान के साथ में और किसी को कोई डाउट लगता है तो वो क्या करें कि अंत में हम पांच मिनिट आपको दे देंगे कि आप पांच मिनिट में कोई डाउट लगता है किसी प्रस्ण में वो आप पूँच सकत है अगर बीच में आप डिस्टर्फ करेंगे तो उसमें गड़बड हो जाता है मेरी जो लए है जो आपकी पढ़ाने का वो है वो सब क्या हो जाता है गड़बड हो जाता है इस लिए बीच में किसी भी प्रकार के कोई प्रस्ण ना पूछें, पांच मिट आपको दिये जाएंगे, किसी भी प्रस्ण में डाउट लगे, मैं वो किलियर करूँगा, ठीक है, भेलासी बोली किस जन जाती है समूँ से संबंदित होती है, भील, कोरकू, गौंड या फिर बैगा, यह बता नहीं है यानि कि प्रस्ण किरमांक आठ में, भेलासी बोली किस जन जाती है समूँ से संबंदित है, बहुत ही बढ़िया है दोस्तो, यह बोलियां भी आपको याद रखनी नहीं है, ठीक है, खड़ी बोली किसके अंतरगत आती है, ब्रजभासा किसके अंतरगत आती है, यह सारी जो के पठार के अंतरगत कौन कौन सी जिला आते हैं मालबा के पठार के अंतरगत कौन कौन सी जिला आते हैं ये अगर चीज आपको किलियर है तो आप बिना पड़े ही बोली के बारे में बता दोगे ठीक है तो ये भिलासी बोली भील जन जाती की है है ना ये याद रख लेना द सही होगा हो चुका उससे एहकाम बाक कैसा है हो चुका उससे एहकाम यह बाक बताना है तो बताएंगे क्या हो जागर निसेद परक सरचना बिनमरता सूचक सरचना बिदी सूचक सरचना कारण कार संबंद सरचना यह हमें बताना है तो फूला रानी जी राज का पाडिया जी प्रस्ण किरमांक नौका उत्तर अपना क्या हो जाएगा, हो चुका उससे एहकाम बाक जो है, एक कैसा बाक हो जाएगा, देखो निसेत परक तो है नहीं, मतलब एक कट गया, ठीक है, फिर आपको बिनमर्ता सूचक लग रा क्या, लग रा क्या, ये भी नहीं लग रा, तो, हो चुका उससे एहकाम, तो यहाँ पर प्रस्ण किरमांक 9 में दोस्तों उत्तर यहाँ पर बता रहे हैं क्या, निसीत परक सरचना, लेकिन क्या आपको लग रा, निसीत परक सरचना, हो चुका उससे एहकाम, है ना, लेकिन यहाँ पर आपन बोलते हैं ना कि आपन बोलते हैं कि वो एकाम कर लेगा इसकी जो सरचना है वो निसेद परक है कैसे सरचना है वो देखो हमने बोला कि किसन जी एकाम कर लेंगे तो आप क्या बोलोगें अरे वा हो चुका उनसे है काम ऐसा ही बोलते ना मतलब वो क्या हो जाएगी आपकी निसेद परक सरचना हो जाएगी कि उनसे यह काम नहीं होगा अरे हो चुका इनसे काम है ना ऐसे ही बोलते ना तो यहाँ पर जो आपका ए है ए नंबर वो ही सही हो जाएगा इस सरचना को पढ़ने का बोलने का जो तरीका है जो इसकी सरचना है वो निसरेध परक है इसको कर लेंगे कैसे हमने बोला कि किसंण से वो किसंण काम कर चुका है तो आप लोग मैसे कोई बोलेगा रहे सर हो चुका यह काम उन से हैना तो यह जो है एक नंबर ही सही होगा निसरेध परक इसकी सर intervention यानि कि यह negative way में कहा गया बाग है है ना तो एक नमबर ही सही होगा इस प्रकार से भी question आते हैं दोस्तों है ना अगर तुम मुंबई आओ तो मेरे घर अबस आना बाग कैसा है आग्या सूचक बाग है एक्छा सूचक बाग है या फिर विधान वाचक बाग है या फिर संकेत आर्थक बाग है बहाँ पर सरचना पूछी गई और वो निसेद बाग उसकी सरचना हो जाएगी है ना negative way में वो बात कही जाती है कि अरे आप भी यार क्या बात कर रहे हो चुका उनसे है काम वो तो कभी ऐसा करते ही नहीं है ना अगर तुम मुंबई आओ तो मेरे घर अव आग्या सूचक भी नहीं है एक्छा भी नहीं है बिधान भी नहीं है यह हो जाएगा आपका संकेत संकेत सूचक अगर आओ तो है ना तो यह आपका चार नम्मर संकेत आर्थक जो बाग है वो बिलको सही हो जाएगा थोड़ा था प्रस्ण को पढ़ना है और फिर उत्तर ब गलास में आते तो मैं पढ़ाता है ना तो यहां पर एक संकेत था आपको संकेत दिया गया अगर आते तो हम पढ़ाते तो यह क्या हो जाएगा संकेत आर्थक ऐसा ही कहा गया कि अगर आप आओ तो घर जरूर आना मुंबई आओ तो इस प्रकार से कहा गया वो बाग है सूर बताना है सूर का परयावाची क्या होता है और दोस्तों यहां पर आपका बिल्कुस स्यागा देखो अंसू माली भी होता है सूर का मरीची भी होता है और पतंग भी होता है यानि कि यह चार है अब दोस्तों आप बोलोगे कि सर क्या बात कर रहा है आप मैं परयावाची पहली जाएगा सूर को मरीची भी कहते हैं पतंग भी कहते हैं कायको सूर को अंसुमाली मरीची पतंग इस सूर के परियाबाची माने जाते हैं दोस्तों बहुत कटिन होते हैं इसलिए प्रेक्टिस करना बहुत जरूर है जितना ज़्यादा प्रेक्टिस करते हो जितना ज़्यादा समास होते हैं अब जिससे समास नहीं आता वो देखो अभी के अभी समास यहां पर सीख जाएगा कैसे सीख जेगा है सबसे पहले दोस्तों हमने देखा आप से पूछा जाएगा कि समास कितने प्रकार के होते हैं आपने बता दिया सर समास छे प्रिकार के होते हैं ठीक है कौन कौन से अब्वैई भाव समास दिगू समास कर्मधाराय समास द्वंद समास तत्परोश समास और एक और है बहु बिरही समास ये छे प्रिकार के आपके समास होते हैं पहले पहले मैं बता दू कि पंच बटी पद में कौन सा समास है तो पं संख्या सब्दा है जैसे पंच यानि कि पांच आया यहां पर पांच यहां पर जहां पर यहां पर यहीं संख्या लगे तो बहां पर दिगू लगा लेना लेकिन अगर तीसरा अर्थ निकले तो बहां पर बहु बिरही लगाना भले ही संख्या हो और तीसरा अर्थ निकले तो बहु बरीही लगा देना ठीके याद रख लेना है और अब्याई बहु समास में प्रिथम पद जो होता है वो अब्याई होता है उपसर्ग होता है ठीके कर्मधाराय समास में प्रिथम पद दूसरे पद की बिसेस्ता बताता है द्वंद समास में एक दूसरे के क्या होते हैं बिलॉम होती एक दूसरे में दूंद होता है जैसे अगर में मोलू कि माता पिता माता का बिलॉम क्या होगा पिता ठीके तो इस प्रकार से अगर बिलॉम सब्द आते हैं तो बहाँ पर दूंद समास हो जाता है कर्मधाराय समास में मैंने यहाँ पर लिखा कमल है ना और कमल है और यहाँ पर लिख दिया मैंने नील कमल तो यह जो नील है दोस्तो प्रिथम पद है और यह नील किसकी बिसेश्टा बता रहा है कमल की बिसेश्टा बता रहा है यानि कि नील कमल में जो आपका हो जाएगा कर्मधाराय समास हो जाएगा तो कर्मधाराय समास आपको याद हो गया कि सर पिर्थम पद अगर दुतिय पद की बिसेश्ता बतलाए तो बहाँ पर कर्मधाराय समास होता है और दिगू समास में संख्या आती है तो दिगू समास होता है अब्याई भाव समास में उपसर्ग भी आता है और अब्याई भी आता है ठीक है तो इन चीजों को याद रख लेना है और दोस्तों आपका मामूली सब्द कैसा है मामूली तत्सम ये मामूली सा दिखने वाला सब्द बताना है ये तत्सम है बिदेसी है तदभाव है या फिर देसज है मामूली सब्द ये कौनसा माना जाए बिलकुं सही के सँची और आपको बताना है प्रस्मे किरमाँ के थर्वाइऑ रचार मामूल सब्द बहुंगा रचारी होने हैं और आपको मामूली तो सब्द सब्दि भी इस सब्द आपको पढ़ने है दोस्तों कौनसा तत्सम है, कौनसा तदभव है, कौनसा विदेशी है, इनको पढ़ना है और यहां से एक question आपका आएगा तत्सम तदभव से, इन सब्दों से ठीक है, और विदेशी आपका बिलकु सही होगा स्वास्त संबन्दी में चार बिकल्प हमने दिये आपको आरोग धाम, निरोग धाम, सुजी बन या फिर स्वास्त बाटिका तो कौनसी ऐसी पत्रि का है जो मद्द्परदेश से परकास्थ है और स्वास्थ सम्न्दित है मैंने आपको अभी बताया था जब तक आप उत्तर बताओ जब तक मैं थोड़ा सा कुछ फैक्ट आपको बता दू कि मद्द प्रदेश का प्रथम समाचार पत्र था गौलियर अकबार गौलियर से प्रकासित हुआ था और दोस्तो ये उर्दू भासा में प्रकासित हुआ था मद्द प्रदेश का प्रथम प्रथम पत्र हिंदी में प्रकासित होने बाला प्रथम समाचार पत्र कौन था तो आ हमारा जो स्वस्त है वो कैसा हमारी बोले निरोगी काया होनी चाहिए सबसे बड़ा सुख क्या है बोले सर निरोगी काया पैसे ऐसे तो होते रहते हैं अजू बाजू कभी हमारे पास कभी आपके पास लेकिन सबसे बड़ा सुख निरोगी काया है ना तो ये स्वास्त पत्री का है वो निरोगधाम है तू नम्मर आपका बिलकु सही हो जाएगा निरोगधाम ठीक है फिर आप से पूछा जाता है जैसंकर की किर्टी कौनसी है दोस्तों आपको 15 का उत्रवताना है रचनाओं में से भी एक क्वेस्चन पूछा जाएगा रचनाओं भी हमें कभीय मिठा ये पंक्ती किसकी है देसल बायना सब जन मिठा बोले सरे बिद्या पती की है और कैसे याद किया कि मिठा आया है तो मिठा मिठा जो बोलते हैं जिनमें बिद्या होती है जिनमें बिद्या होती है वो मिठा मिठा बोलते हैं और मैंने उन्हें बताया कि मिठा मिठा बोल थारो काई बेगेडे काई बेगेडे थारो काई बेगेडे और यहाँ पर दोस्तो जैसंकर प्रसाद दिया है और जैसंकर प्रसाद आपको पता होगा कि ये छाया बाद की प्रवर्ट तक माने जाती है हिंदी साहित में ठीक है हिंदी साहत में आपको पता होगा इनकी प्रसाद की किर्ती आसू भी है चंदर गुप्ती भी है इसकंद गुप्ती भी है और इनकी सबसे स्रेष्ट किर्ती मानी जाती है दोस्तो कामाईनी अब दोस्तों सर बोले बहुत सारे स्टूडेंट बोले सर कामाईनी को कैसे याद करें कामाईनी को याद करें मैंने मैं बताता हूँ कामाईनी को कैसे याद करना है बोले कामाईनी किसकी रचना है तो मैंने कहा कि आप कामना करने जाते हो किसके पास संकर जी के पास कि संकर भ जैसंकर पिरसाथ की मैंने कहा याद हो गया कि हाँ याद हो गया कामाईनी जैसंकर पिरसाथ की ऐसे ही रचना भी आपको मैं पूरी याद कर बादूँगा और यहाँ पर आसू हो चंद्रगुप्त हो इसकंद गुप्त हो कामाईनी हो लहर हो जरना हो और बसी हो और बसी दो लोगों की रचना हैं दो कभियों की रचना है दोस्तों एक आपके दिनकर जी की भी रचना और बसी है एक संकर जैसंकर पिरसाद की भी रचना और बसी है याद रख लेना फिर आप से पूचा जाता है चतीस गड़ में बोली जानी बाली जो बोली है वो कौन सी है दोस्तों उपर युक्त मैं से कोई नहीं सबसे पहले दे दिया आपको, फिर आप पहारी हिंदी की अंत्रगत, पूरवी हिंदी की अंत्रगत, पस्चमी हिंदी की अंत्रगत, जो 36 गड़ी बोली है ये बताना है किस की अंत्रगत आती है, यहाँ पर question थोड़ा सा गड़बड हो गया, मैंने कहा कि पूर्वी हिंदी के अंत्रगत आती है किसके अंत्रगत पूर्वी हिंदी अब बोले सर इस पूर्वी हिंदी को कैसे याद करें तो मैंने कहा रुख जाओ मैं आपको बताता हूं यहां से आप लगा दो आ यहां पर लगा दो आब और यहां पर लिख दो 36 गड़ अब 36 गड़ी तो आसे अब दी चत पूर्वी हिंदी की है बगेली पूर्वी हिंदी की है तो आपकी ये 36 गड़ी है किस की हो जाएगी पूर्वी हिंदी की हो जाएगी कोड क्या याद रखा अब 36 गड़ी क्या याद रखा अब 36 गड़ी अब दी बगेली और 36 गड़ी अब आप से कभी भी पूछा जाएगा कि बगेली किस बोली किस की अंतरगत आती है आप बता देना पूर्वी हिंदी अब दी किस की अंतरगत आती है पूर्वी हिंदी ठीक ह तो आप तो कभी नहीं भूलोगे आप पूर्वी हिंदी की भासा बोलियों को कभी नहीं भूला है ठीक है फिर बिलोम सब्द योग में कौनसा नहीं है तो कौनसा नहीं है जल्दी बताना है उपरियोक्त अदोलेकित सामान अदुतिये मान अभिमान या सवल निर्वल यानि क प्रश्न किरमांग 17 का उत्र बताना है क्या हो जाएगा तो बिलोम सब्द योग में नहीं है तो कौन सा नहीं है और बहुत बढ़िया आपको बताना है बिलोम आप लोग समझते एक दूसरे के बिलोम है ना तो आपको बता है मान का क्या होता अभिमान सामान का क्या होता दोस पूचा है तो कौन सा नहीं है उपरयुक्त का अधोले के तेतो है सामान का अधुत्य है ना कोई सामान चीज है कोई अधुत्य है यहाँ पर नहीं है पूचा है तो मान का अभिमान है ना अभिमान यह नहीं है दोस्तो मान और अभिमान एक ही हो जाएंगे है ना आपन बोलते फिर आपको बताना है कि सुद्ध बाक कौन सा है चाहे जैसे हो तुम बहाँ जाओ मेरे लिए ठंडी वरफ लाओ हम तो अबस्ती ही जाएंगे तब सायद एह काम जरूर हो जाएगा तो सुद्ध आपका बता है कौन सा हो जाएगा सुद्ध बाक का चैन करना है और सुद्ध बाक का चैन करते करते हमने लगा लिया क्या लगा लिया दोस्तो चाहे जैसे हो तुम बहाँ जाओ मेरे लिए ठंडी वरफ लाओ यहाँ पर दो है क्या हो गया दोस्तों बरफ कैसी होती है ठंडी ही होती है तो ठंडी लगाने की क्या जरूरत थी ठंडी बरत लाओ बरफ गरम होती क्या जल्दी से बताओ कमेंट में बरफ क्या गरम होती नहीं होती न तो सीधे बोल देते कि मेरे लिए बरफ लाओ ठंडी ल लगना था, यहां पर ही गलत हो गया, तब साइद एह काम जरूर हो जाएगा, है ना, तो यह भी आपको याद रख लेना है, और साइद भी लगा दिया, और जरूर भी लगा दिया, तो यहां पर यह गलत हो जाता है, तो यहां पर साइद गलत हो जाया, यहां पर ही भी गलत ह परिख्चा क्या यह पहां झाई तो चाहे जैंसे हो तुम बहां जाओ यह आपका एक नमबर बिल्कुस सही होजाता है ठीक है एक नमबर तो इस प्रकार से सब्दों को आपको पूचा जाता है दोस्तों और गलत हो जाती है अपने सब्द सुद्ध-सब्द आपको बताना है परिक्षा क्या यहांसा लिखा जाता है आप लोग परिक्षा दे रहे हैं ऐसा लिखा जाता क्या परिनती प्रिसाद प्रांगन अब इन में से सुद्ध सब्द कौन सा है यानि कि प्रश्ण किर्मांक उन्नीस का उत्र बताना है अगर आप हिंदी में दोस्त अच्छी परनती हो जाती परनती मतलब होती भाबना है ना तो आपका जो टू नम्मर है बिलको सही हो जाता है और आपका पूछा जाता है कि समोच्चारत भिन्नार तक सब्द योग में नहीं है तो कौनसा नहीं है समोच्चारत और भिन्नार तक रोटी पराठा अबलंब है कि कौनसा सब्द योग में समुच्चारत भिनार तक नहीं है कौनसा हो जाएगा दोस्तों यहां पर दिया रोटी पराठा ये क्या है एना उत्तर होगा आपका रोटी पराठा ठीक है अब लंब अभी लंब ये समुचारत है अचर सचर है आसक्त है ठीक है तो ये तीन तो हैं बाकी एक नमबर नहीं है तो एक नमबर में आप टेक लगा के बोल देना कि सर ये तो हमें पता था तो एक नमबर आपका बिलकुँ सही हो जाएगा ठीक है फिर दोस्तों बढ़ते हैं अंगले प्रस्णों की और उन्रंतर अभ्यास करते रहते हैं अत्यादिक के लिए सही संदी बिच्छित को चुनिए अत्यादिक का सही संदी बिच्छित क्या होगा अतीधन आदिक अतिधन अधिक अतियाधन अधिक या फिर अतीधन अधिक तो क्या होगा बड़े समल के उत्तर देना क्यूंकि यहाँ पर बर्तनी सम्बंदी कॉस्चन भी एका आप से पूच लिया गया पहले तो एक question में 2 question पूछते हैं लोग, एक question में 2-2 आंकलन आपका कर लेते हैं, कि आपसे बरतनी संबंदी सुध्धी आती है की नहीं आती, संधी आती है की नहीं आती, ये 2-2 प्रस्ण आपसे पूछ लिए जाती हैं, तो यहाँ पर देखो, ना तो आपका अत्या धन अध ना अतिधन आधिक होगा तो उत्तर क्या होगा उत्तर क्या होगा देखो यहाँ पर आधिक लिखा यहीं पर कन्फ्यूज होगा बहुत सारे लोग यहाँ पर आधिक लिखा और यहाँ पर अधिक लिखा तो यह सब्दों को हमें पढ़ना है अतिधन आधिक यानि कि जो चार नंबर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है डी नंबर आपका सही हो जाएगा कुछ लोगों ने बता दिया अतीधन आधेक है ना तो सब्दों पर हमें क्या करना मैं बोई बोल रहा हूं कि ब्यापम आपको दो जगा कनफ्यूज करती है सबसे पहले तो संदी पूछ लिय फिर बरतनी संबंदी दे दी आपको तो आप कनफ्यूज हो के गलत करते हो वो लगा दे अतीधन आधेक है ना मंत्री मंडल का सुद्ध रूप कौनसा होगा दोस्तों मंत्री मंडल बोले तेरा मंत्री मंडल और मेरा कमंडल है ना तो इसको बताना है कि मंत्री मंडल का होता नहीं है तो ये भी आपने काट दिया तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका यह मंत्री मंडल ठीक है एक, नम्मरा का बिलकुँछ सही और अब दोस्तो उत्ष्कठा में, उत्ष्कठा में नहीं रहना दिरेक कि आ विप संधन चय या फिर संधन चाय तो देखो यहां पर चाय आ गया तो इसको भी कट गया यहां पर चाय आया यह भी कट गया अब दो बिकल्प आपके पास हैं तो संचय का दोस्तों आपका सन होता नहीं है है ना कौन सा हो जाएगा फिर आपका उत्तर संधन चय है ना संधन चय ब ये बिंदी आ जाए, तो आप आँखे बंद करके लगा देना कि सरस में बेंजन संदी है, कौनसी संदी, जैसे आप से पूचा जाता है संसार, संसार में कौनसी संदी है, है ना, और संसकार, संसकार में कौनसी संदी है, ठीक है, ये आप से कई बार पूचे जाती है, तो आप आपको याद रखेना है कि अगर प्रितम सब्द पर बिंदी आ जाए तो बेंजन संदी बंद करके आँखे लगा देना और संचय में आपका हो जाएगा सम धन चय और बरावर हो जाएगी बेंजन संदी ठीक है अंगूठा चाप मोहावरे कार्थ निमने लेके तो बाक्यों म होता है तो याद रखेना ये अंगूठा चाप का भी आपको बताना है है ना अंगूठा चाप तो मरत्यू निकटाना निरक्षर किसी ब्यक्ति के इमान ये चरित्र पर संदेह करना देने से मना कर देना तो क्या होता है पहले ही आपको पता है अंगूठा चाप जो निरक् question है फिर आप से पूछा जाता अकसमात का सुद्ध रूप कौनसा है अकसमात आप बोलते हो कि यार उसकी मृत्यू अकसमात हो गई अकसमात हो गई वो बीमार तो नहीं था अकसमात हो गई है ना तो अकसमाट का सुध्य रूप कौईसा होगा गर पहली दूसरी में आपने अच्छे से पड़ा होता है बरतनी को अच्छे से पड़ा होता तो आगसमाट वाली यह आज की दिन नहीं देखने होते हैं ना बोले सर अकसमाट? इस परकार से लिखा जाता है क्या? आकसमात ये तो लिखा ही नहीं जाता काड़ दो अकासमात ये भी नहीं लिखा जाता और अकहसमात ये भी नहीं लिखा जाता तो थोड़ा सा अगर आप सब्द में थोड़ा सा अबो करोगे जोड़ दोगे तो तर अपने आप निकल की आता है कि अकसमात इस प्रकार से लगाये जाता है और ता में यहाँ पर हलन्त लगता है हलन्त लग जाता है वो अकसमात आपका सही हो जाता है ठीक है फिर आग के लिए सही परियावाची दोस्तो यह आग बाला यह आग पीछे नहीं छोड़ती आप कोई भी एक्जाम दे लो यह आग क्या नहीं छोड़ती पीछा नहीं छोड़ती इसको पढ़ लेना बहुत अच्छे से तो बताओ जल्दी कौन सा परयाबाची है जो आग का परयाबाची क्या पूचा है है आग का परयाबाची कौन सी 35 सही है अगनी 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 तमी है ना अनल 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 देखो अगनी अगनी तीन में आया तो अगनी तो हो गया अनल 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 तीन में आ गया तो अनल भी हो गया अब यहाँ पर देखो कौन सा सबसे ज़्यादा आया बोली सर पाबक और पाबक यह भी दो जगा आया तो पाबक भी हो गया अब देखो अगनी अनल और पाबक कौन से में दिया तो आपने देखा कि अगनी अनल और पाबक यानि कि तीन नम्मर में दिया है तो याद रख लेना यहाँ पर दो चीज़ें konfuse होती, मैं भी कई बार konfuse हुआ हैं दूस्तों, किसमें ये मैं पढ़ लेता था कि angle मतलब b excus होता है और angle मतलब अगनी होती है आ गहन ये मैं कभी कभी angle का bophy कर देता था और angle का अगनी कर देता था लेकिन फिर मैंने कैसे याद किया ट्रिक लगाई मैंने भी यार एंसे याद नहीं होगा इसको है ना याद तो हो जाता था लेकिन फिर भूल जाते थे तो अनिल का मैंने मैंने कहा मेरा भाई एक अनिल है और वो आग की तरह नहीं है वो कैसा है बायू की तरह है बिलकुल है ना वो आग नहीं उगलता तो मैंन अनिल का लगाया कि वो अनिल कैसा है मेरा भाई बायू है ठीक है और अनल मतलब फिर यह अगनी हो जाएगी अगनी तो इसमें कन्फ्यूज होते हैं हमेशाब मैं भी कई बार हुआ हूँ आप लोग नहीं हो ना इसलिए मैंने आपको बता दिया है आबट प्रत्ते से बना सब प्रत्ती में कोई आबट नहीं आ रहा तो आबट का जो बनेगा कौन सा बनेगा मिलाबट है ना तो मिलाबट यानि टू नम्मर आपका सही हो जाएगा प्रत्ते से बनेगा ठीक है मिलाबट आपका बिलकु सही होगा फिर अंगला बढ़ते हैं दूस्तों करकस का सही बिलो तो हटके जीना है, करकस तो सभी लोग बोल लेते हैं, मिठा बोल के देखो, मजा आएगा, तो मघोर नहीं बोलते और मधुर नहीं बोलते, तो करकस का जो बिलोम होगा, वो क्या होगा? मधुर और मधुर बोला करो सभी लोग बी नमबर आपका सही हो जागा करकस का मधुर बी नमबर ठीक है मधुर सही कर लेना और सभी को मधुर मधुर बोलना है और दोस्तो मीरा भाई का जो काब रूप था इनकी जो भक्ती भावना थी वो भी माधुर भाव की थी माधुर भाव की आप से पूछा जाता है कि मीरा भाई की जो भक्ती रसका जो क्या है इस्थाई भाई क्या है तो आप बोलते हो इस्वर विसयक रती होता है भक्ती रसका इस्थाई भाई है ना और ये इस्वर विसय कीगति घायल जाने और ना जाने कोई मीरा भाई ने कहा था है ना और यहां पर अदभुत रसका इस्थाई भाव बताना है तो तर आपका क्या हो जाएगा अदभुत दोस्तों किसी भी चीज को देखकर हमारे अंदर आश्चर की भाव होती है यार आश्चर हो रहा है अदभ बहुत सारे लोगों ने बिल्कु सही बताया है फिर आप से पूचा है बी उफसर्ग से बना सब्द कौनसा है यानि की प्रस्न किरमां के दस वी उफसर्ग बताना है दोस्तों कौनसा है तो देखो यह उफसर्ग कहा लगता है सबसे पहले तो यह देखो पहले लगता है ठी विराम में बड़ा भी लगा है अभी में लगा नहीं तो ये उत्तर हो जागा कौनसा एक नमबर विराम और एक नमबर आपका विराम उफसरग में भी आपका बिल्कु सही हो जाता है धरमेंदर जी या तिंदर जी ठीक है ये नमबर आपका बिल्कु सही है फिर अंगला क्व करने बाले के लिए एक सब्द कौन सा होगा ग्यारा दोस्तों बेतन के बिना कार करने बाला क्या कहा है आगा बिना बेतन का बिना बेतन हम बोलते नहीं इसको है ना और इसको क्या बोलेंगे अबैतनिक भी नहीं बोलते आब या बैतनिक भी नहीं बोलते तो हम उसे एक ठीक है कामोडी कामेडी तक है ना इसको याद रखना है और यह अबियतने का आपका बिल्कुस सही होगा नर नारी में कौन सा समास है नर नारी अब आपको बताना है दोस्तों मैंने आपको समास बताया था कि नर नारी नर का बिलॉम क्या होता है नर का बिलॉम होता है नारी ठीक है नर्का बिलॉम, नारी तो आपको बताना है नर्नारी में समास कौन सा हो जाएगा, ये दोनों में ही बता दो, समास आपका भी गलत करना नहीं दोस्तों, गलत करके जो भी आएगा उसका समझो की उसकी खैरियत नहीं, मैंने समास को बहुत अच्चे से रोज में आपको बिग्रह करें तो नर और नारी आ जाएगा तो और वाचक जो आ जाएगा ठीक है तो यहाँ पर द्वंद समास आपका बिलकुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है द्वंद समास फिर आप से पूचा जाएगा थोड़ा जानने बाला के लिए एक सब्द क्या होगा थोड़ा जानन वाला देखो अलपग्या ये कर जाता है ये भी कर जाता है अब दोस्तों दो बचते हैं दो में आपका 50-50 परसेंट चलता है ये है की ये है ये है की ये है तो बताओ कौनसा है थोड़ा जानने वाला उसे क्या कहा जाएगा एक सब्द में और एक सब्द में आपका सही होगा क इतमें बताना है हातों हात में द्वंद है बहु ब्रही है तत्प्रोस है अब देखो कैसे समझ में आएगा दोस्तु आपको यहाँ पर बहु ब्रही कोई तीसरा अर्थ निकल नहीं रहा तो बहु ब्रही काट दो ठीके तत्प्रोस इसमें है नहीं ठीके इसको काट दो कोई द्वंद इसमें होनी रहा है, तो इसको भी काड़ दो, फिर कौन सा उत्तर निकलता है, कौन सा निकल की आ जाता है, कौन सा निकल की आ जाता है, बोली सतर हाथों हाथ में हैं, अब्व्यई भाव समास, जैसे आपसे अगर पूंचा जाए, दिनों दिन, दिनों दिन, हातों हा वहाँ पर भी आपके क्या हो जाता है अब यह भाव समास हो जाता है और यह नम्मर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा दोस्तों बहुत सारे student को app download नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो course भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो self study classes आपको इस प्रकार से देखेगा यह self study classes ठीक है यह play store में आपको self study classes का app देखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहां पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे